नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 16 December 2020 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज हिंदू में दो इश्यूज इंपॉर्टेंट हैं, एक जस्टिस डिलीवरी सिस्टम से संबंधित और दूसरा PM WANI Scheme से संबंधित। हालांकि हमने PM WANI Scheme को पहले भी डिस्कस किया था, लेकिन आज डिटेल से सिस्टमेटिक मैनर से डिस्कस करेंगे ताकि एग्जाम में क्वेश्चन आता है किसी भी प्रकार से उसको एड्रेस किया जा सके। देखो, हिंदू में एग्रीकल्चर के जो आर्टिकल्स हैं ना, काफ़ी ज़्यादा आ चुके हैं और हमने डिस्कस भी कर लिए हैं। कुछ इश्यूज जो लंबे समय तक चलते हैं ना, वो ओवर स्ट्रेच हो जाते हैं। सेम बात अलग-अलग राइटर अलग-अलग ढंग से बोलते हैं। जैसे कोविड नाइन्टीन है, कोविड नाइन्टीन शुरू में आया था तो हमने आर्टिकल्स डिस्कस किए थे, बट उसके बाद तो डेली बेसिस पर कोविड नाइन्टीन से संबंधित आर्टिकल आने लगे। तो हमें कोविड नाइन्टीन के बारे में रिसर्च नहीं करनी, बस इतना तैयार करना था कि एग्जाम में क्वेश्चन आए तो हम आसानी से उस क्वेश्चन को एड्रेस कर सकें। उसी प्रकार से अब एग्रीकल्चर के जो आर्टिकल्स हैं ना, ऑलमोस्ट डेली बेसिस पर आ रहे हैं और सेम ही चीज़ अगेन रिपीट होती है अलग-अलग वर्ड्स में, अलग-अलग एग्जाम्पल्स के साथ। तो आज सबसे लास्ट में हम एथिक्स का एक छोटा सा पोर्शन डिस्कस करेंगे Moral Attitude से संबंधित। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article PM WANI Scheme के बारे में है। आप जीएस पेपर सेकंड के गवर्नेंस में ई गवर्नेंस टॉपिक से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। इसके अलावा जीएस पेपर थ्री से भी इस आर्टिकल को रिलेट किया जा सकता है। ये सारे एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। सबसे पहले हम बात करते हैं कंटेक्स्ट की। देखो, 9 December को सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एक नई स्कीम लॉन्च की गई जिसका नाम है पीएम वानी। पूरा नाम है prime minister wifi access network interface scheme. Scheme का ऑब्जेक्टिव ये है देश के विभिन्न इलाकों में वाईफाई हॉटस्पॉट्स को डिप्लॉय करके इंटरनेट कनेक्टिविटी को इंश्योर करना, और वो भी लो रेट्स पर। कैसे ये स्कीम कर, काम करेगी एक बार हम समझ लेते हैं। देखो, इस स्कीम की इंप्लीमेंटेशन में कई सारे एक्टर्स होंगे। पब्लिक डेटा ऑफिस यानी कि पीडीओ, इसके बाद नेक्स्ट एक्टर है पीडीओए यानी public data office aggregator, A for aggregator. तीसरे नंबर पे एप्लीकेशन प्रोवाइडर और चौथे नंबर पे यूजर्स जो कुछ पैसे देके इंटरनेट को एक्सेस कर, करेंगे। देखो, एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं, एग्जाम्पल से अच्छे से समझ में आ जाता है। मान लीजिए विराट कोहली कल को रन बनाना बंद कर देते हैं, मतलब उनकी परफॉर्मेंस खराब हो जाती है, उनको टीम से निकाल दिया जाता है। तो ऐसी सिचुएशन में विराट कोहली जाते हैं धोनी के पास और बोलते हैं कि धोनी भाई कोई काम दिलवा दो यार, घर का खर्चा चलाना मुश्किल साबित हो रहा है। तो धोनी बोलते हैं कोहली को कि एक नई स्कीम आई है, PM WANI Scheme. इस स्कीम में आप पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर बन सकते हो। कोहली को आइडिया अच्छा लगता है। कोहली पूछते हैं धोनी से, मतलब क्या है पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर का? धोनी बताते हैं, देखो पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर क्या करेंगे, इंटरनेट की बैंडविड्थ परचेज करेंगे। किससे?
टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर से या फिर उन कंपनी से जिनके पास इंटरनेट की बैंडविड्थ मौजूद है। मान लीजिए एयरटेल से खरीद ली इंटरनेट की बैंडविड्थ। कोहली बोलते हैं ठीक है, मैं बन गया पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर और मैंने बैंडविड्थ परचेज कर ली इंटरनेट की, उसका मैं करूंगा क्या? तो धोनी बताते हैं पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर क्या करेगा, अपने अपने एरिया में जाएगा, पान वाले की दुकान के पास, परचून की दुकान के पास, नाई की दुकान के पास, जहां जा सकता है वहां जाएगा, उनको कन्विंस कराएगा कि आप अपने यहां पे हॉटस्पॉट, वाईफाई का हॉटस्पॉट लगा लीजिए। वो होंगे पब्लिक डेटा ऑफिस। यानी जहां जहां पर वाईफाई का हॉटस्पॉट लगेगा, चाहे वो नाई की दुकान हो, पान की दुकान हो, परचून की दुकान हो, ये सब होंगे पब्लिक डेटा ऑफिस। यहां पर वाईफाई का हॉटस्पॉट लगा होगा। अब पब्लिक डेटा ऑफिस वाले भी पूछते हैं कोहली से कि ठीक है भैया, आपके कहने पर हम ये वाईफाई का हॉटस्पॉट अपनी दुकान में लगा तो लें, लेकिन इनसे हमें फ़ायदा क्या होगा? तो कोहली कन्विंस कराते हैं पान वाले को, जहां पे ये वाईफाई का हॉटस्पॉट लगा है, यानी पब्लिक डेटा ऑफिस वाले को, कि यूजर्स यानी कस्टमर्स आपके पास आएंगे, आपको पैसा देंगे, दो रुपये में एक जीबी या फिर चार रुपये में दो जीबी, ऐसा पैसा देके वो इंटरनेट को एक्सेस कर सकेंगे और इससे आपको भी फायदा होगा, कुछ कमीशन आप हमें दीजिएगा, यानी पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर को दीजिएगा। ये पूरी स्कीम है। मैं 10 सेकंड में फिर से रिपीट कर देता हूं। ऊपर होंगे पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर, जो कि टेलीकॉम कंपनी से या फिर दूसरे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से कुछ बैंडविड्थ परचेज कर लेंगे। वो इस बैंडविड्थ को आगे देंगे पब्लिक डेटा ऑफिस वालों को, जगह जगह पे जो दुकानें होती हैं वहां पे। तो वहां पे वाईफाई हॉटस्पॉट लगा होगा जिसे यूजर्स कुछ पैसा देके इंटरनेट को एक्सेस कर सकेंगे। ये है पूरी स्कीम। अब ये स्कीम काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी सारे इस स्कीम के फ़ायदे हैं। एक बार हम फ़ायदे डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला फ़ायदा है डिजिटल डिवाइड एड्रेस होगा। देखो, बार बार हम बात करते हैं देश में डिजिटल डिवाइड काफ़ी ज़्यादा है। देश का एक वर्ग ऐसा है जो बिल्कुल ही इंटरनेट को एक्सेस नहीं कर पा रहा है, या तो इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने की वजह से या फिर डिजिटल लिटरेसी ना होने की वजह से। बट इस स्कीम की सहायता से रिमोट एरियाज में, रूरल एरियाज में इंटरनेट की फैसिलिटी अवेलेबल होगी, तो डिजिटल डिवाइड की जो समस्या है वो एड्रेस होगी। नेक्स्ट फायदा होगा इकोनॉमिक ग्रोथ। देखो, एक अनुमान के अनुसार इंडिया अपनी जीडीपी में एक ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमिक वैल्यू ऐड कर सकता है डिजिटल टेक्नोलॉजी की सहायता से 2025 आने से पहले। नेक्स्ट, वल्नरेबल सेक्शंस इंपावर होंगे। कैसे इंपावर होंगे? उमंग एप्लीकेशन के बारे में आपने सुना होगा। उमंग एप्लीकेशन पर एक सौ चौरानवे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स की दो हज़ार चौरासी सर्विसेज को आप अवेल कर सकते हो। ये services education, health, finance, social security से संबंधित हैं। बट देखो, देश का एक बड़ा वर्ग तो ऐसा है, एक बड़ी जनसंख्या ऐसी है जो इस एप्लीकेशन को एक्सेस कर ही नहीं पाती, क्योंकि इंटरनेट नहीं होता या फिर उनको इस एप्लीकेशन के बारे में पता नहीं होता, या फिर पता होता है लेकिन वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर संबंधित कुछ दूसरे इश्यूज होते हैं। लेकिन देखो, इस स्कीम के इंप्लीमेंट होने के बाद देश के ज़्यादातर एरियाज में अच्छी इंटरनेट फैसिलिटी अवेलेबल होगी और जो वल्नरेबल सेक्शंस हैं वो भी इन सर्विसेज को अवेल कर सकेंगे। नेक्स्ट है development of rural and remote areas. देखो, इंटरनेट जहाँ जहाँ पर है, इंटरनेट का एक इंपॉर्टेंट रोल रहता है उस एरिया के डेवलपमेंट में। जैसे नॉर्मल सा एग्जांपल है, इंटरनेट जहाँ पे है वहाँ पे स्टार्टअप ओपन हो सकता है, एम्प्लॉयमेंट की नई अपॉर्चुनिटीज जनरेट हो सकती हैं, बहुत फ़ायदा होता है इंटरनेट होने से। और इसके बाद विल प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट. अब देखो, ये पान की दुकान है या फिर दूसरी जो दुकानें हैं, इनका इनकम लेवल इंक्रीज होगा, या फिर कुछ लोग तो स्पेशली जैसे पहले पीसीओ उन्होंने इस्टाब्लिश किए थे, लोग आते थे, फ़ोन पे बात करते थे, पैसे देते थे, तो कुछ लोग तो स्पेशल पब्लिक डेटा ऑफिस ही इस्टाब्लिश करेंगे, तो एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज जनरेट होंगी। नेक्स्ट है will improve digital literacy. Internet देखो ज़्यादा एरियाज में अगर अवेलेबल होगा तो ज़्यादा लोग इंटरनेट चलाएंगे, यानी इंटरनेट यूजर्स की संख्या इंक्रीज होगी, और इंटरनेट यूजर्स की संख्या इंक्रीज होगी तो डिजिटल लिटरेसी ज़्यादा आएगी हमारे देश में। नेक्स्ट है new wave of internet users. सीधी सी बात है, ज़्यादा एरियाज में अगर इंटरनेट अवेलेबल होगा तो इंटरनेट यूजर्स की संख्या इंक्रीज होगी। तो गवर्नमेंट कल को कोई स्कीम चलाती है, कोई प्रोग्राम चलाती है, कुछ बेनिफिट्स ही प्रोवाइड करना चाहती है, मान लीजिए काफ़ी सारी वेलफेयर स्कीम्स सरकार चलाती है, तो आसानी से सरकार वेलफेयर स्कीम चला सकती है क्योंकि इंटरनेट यूजर्स की संख्या ज़्यादा होगी हमारे देश में। उसके बाद है कटिंग द रेड टेप. इसमें देखो जो ये पब्लिक डेटा ऑफिस वाले हैं इनको किसी प्रकार से कोई लाइसेंस लेने की आवश्यकता नहीं है। तो सरकार ने अच्छे ढंग से इस स्कीम को प्लान किया है ताकि ये जो स्कीम है ब्यूरोक्रेटाइजेशन के जाल में फंस के ना रह जाए। उसके बाद नेक्स्ट है लो कॉस्ट अल्टरनेटिव। देखो आज के समय में कई सारी जो टेलीकॉम कंपनीज हैं जैसे वोडाफोन, एयरटेल, जियो, इनके ऊपर बर्डन काफ़ी ज़्यादा है। तो ये स्कीम जो इंप्लीमेंट होगी, इस स्कीम की सहायता से यूजर्स जो हैं उनके पास अल्टरनेट अवेलेबल होगा, वो इंटरनेट चलाने के लिए इन वाईफाई हॉटस्पॉट्स का सहारा भी ले सकते हैं। देखो अगर एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज जनरेट होंगी, इंटरनेट ज़्यादा जगह अवेलेबल होगा, इनकम लेवल बढ़ेगा तो गरीबी कम होगी। उसके बाद नेक्स्ट है will help to achieve the objective of Bharat Net. Bharat Net scheme के बारे में आपने सुना होगा, रूरल एरियाज में यानी विलेजेस में इंटरनेट कनेक्टिविटी को प्रोवाइड करना। देखो ये स्कीम ना काफ़ी अपनी डेडलाइंस को मिस कर चुकी है।
मतलब ये स्कीम अपने टारगेट को अचीव नहीं कर पा रही है काफ़ी समय से, बट पीएम वानी जो स्कीम है ये हेल्प करेगी भारत नेट स्कीम को अपने टारगेट को अचीव करने में। PM WANI Scheme की सहायता से ज़्यादा से ज़्यादा विलेजेस में इंटरनेट कनेक्टिविटी की फैसिलिटी अवेलेबल होगी। इस प्रकार से हमने PM WANI Scheme की सिग्निफिकेंस के बारे में समझा। अब देखो आर्टिकल में कहा जाता है जो ये PM WANI Scheme है कुछ पिलर्स पर आधारित होगी, यानी कुछ मेन कंपोनेंट्स होंगे इस स्कीम की इंप्लीमेंटेशन में। जैसे सबसे पहले है इंटरऑपरेबिलिटी, मतलब एक बार यूजर अगर देखो लॉगिन कर लेता है किसी वाईफाई हॉटस्पॉट में तो फिर वो थोड़ा सा दूर भी चला जाता है तो भी वो इंटरनेट को एक्सेस कर सकेगा नए वाईफाई हॉटस्पॉट की सहायता से। मतलब एग्जाम्पल की सहायता से आपको बताऊं, मान लीजिए ये पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर है, ये परचून की दुकान है, किराने की दुकान है, यहाँ पे किसी यूजर ने लॉगिन करके दो रुपये का एक जीबी खरीदा, तो अब थोड़ा सा वो आगे चला गया, यहाँ पे पान की दुकान है, पान की दुकान पे भी इसी पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर का हॉटस्पॉट लगा हुआ है, तो फिर ऐसा नहीं कि यूजर का इंटरनेट चलना बंद हो जाएगा, यूजर फिर यहाँ पे आने के बाद भी इस हॉटस्पॉट की सहायता से इंटरनेट को एक्सेस कर सकेगा, क्योंकि public data office aggregator same है दोनों के लिए। समझ गए? अच्छा एक चीज बताना मैं पूछे भूल गया, एक एप्लीकेशन डेवलपर भी होगा। यहां पर देखो ये एक्टर्स हम डिस्कस कर रहे थे ना, इसमें एक एप्लीकेशन प्रोवाइडर भी होगा। एप्लीकेशन प्रोवाइडर जिसके अंदर जाके जिस, जिस पर लॉगिन करके जो यूजर है वो पैसे कटवा सकेगा। पैसे देखो यूजर ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों दे सकता है। इस एप्लीकेशन जो ये एप्लीकेशन प्रोवाइडर होगा उस पर लॉगिन करके जो यूजर है वो इंटरनेट पैक को खरीद सकेगा। तो ये काम होगा एप्लीकेशन प्रोवाइडर का। एप्लीकेशन प्रोवाइडर पे जाके यूजर समझ भी सकेगा, देख सकेगा कहाँ पे मेरे नियरेस्ट वाईफाई हॉटस्पॉट है जहाँ से मैं इंटरनेट को एक्सेस कर सकता हूँ। तो पेमेंट गेटवे का भी काम करेगा ये ऐप प्रोवाइडर, मतलब पेमेंट गेटवे की फैसिलिटी अवेलेबल होगी, पेमेंट दिया जा सकेगा यूजर के द्वारा और वाईफाई हॉटस्पॉट को सर्च भी किया जा सकेगा। ये काम होगा ऐप प्रोवाइडर का। अब आते हैं फिर से पिलर्स की हम बात कर रहे थे, तो ये पहला पिलर है इंटरऑपरेबिलिटी। इंटरऑपरेबिलिटी मतलब आप एक वाईफाई हॉटस्पॉट से दूसरे हॉटस्पॉट पर जाओगे तब भी आपका इंटरनेट चलता रहेगा। उसके बाद है मल्टीपल पेमेंट ऑप्शन, जैसा हमने डिस्कस किया ऑनलाइन पेमेंट भी की जा सकती है एप्लीकेशन की सहायता से और ऑफलाइन भी। पान वाले के पास आप जाओगे, बोलोगे कि भैया हमें पान नहीं चाहिए, पान हम नहीं खाते, लेकिन दो रुपये का हमें जीबी दे दीजिए इंटरनेट। उसके बाद है ऑथेंटिकेशन। देखो एक जो रिपोर्ट आई थी उसमें सरकार का प्लान ये है कि एक बार अगर ऑथेंटिकेशन हो जाता है, मान लीजिए एक बार आपने आपने एक वाईफाई हॉटस्पॉट पर आधार कार्ड की सहायता से ऑथेंटिकेशन कर दिया तो फिर आपकी जो डिटेल्स हैं वो स्टोर रहेंगी। बार बार आपको केवाईसी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। बार बार आपके पास ऐसा नहीं कि ओटीपी आएगा और फिर आप ऑथेंटिकेट करोगे और तब जाके आपका इंटरनेट चलेगा। नहीं, एक बार अगर आपने आधार कार्ड की सहायता से केवाईसी की प्रक्रिया पूरी कर दी है तो बार बार ओटीपी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसके बाद हम बात करते हैं चैलेंजेस की। देखो, सबसे पहला चैलेंज है प्राइवेसी से संबंधित। अभी हाल ही में एक बड़े स्केल पे स्टडी कंडक्ट हुई थी वर्ल्ड के पंद्रह बड़े एयरपोर्ट्स पर। यूजर्स जब इंटरनेट को एक्सेस करते हैं, एयरपोर्ट पर वाईफाई हॉटस्पॉट होता है, तो वहाँ पर यूजर्स जब इंटरनेट को एक्सेस करते हैं तो दो तिहाई यूजर्स अपनी प्राइवेट इंफॉर्मेशन को लीक कर देते हैं। और देखो, इंडिया में तो वैसे भी अभी तक कोई लॉ आया नहीं है प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए, डेटा को प्रोटेक्ट करने के लिए। हालांकि जैसा हमने पहले भी डिस्कस किया, सुप्रीम कोर्ट ने अब 2017 की पुट्टास्वामी केस की जजमेंट में राइट टू प्राइवेसी को एक फंडामेंटल राइट करार दे दिया है। नेक्स्ट है सिक्योरिटी रिस्क। सिक्योरिटी रिस्क का मतलब देखो ये है, पब्लिक वाईफाई हॉटस्पॉट की सहायता से आप इंटरनेट को एक्सेस करोगे तो आपके मोबाइल डिवाइस या फिर दूसरे डिवाइसेस के हैक होने का खतरा बना रहेगा, आपके पासवर्ड्स या फिर पिन्स चोरी होने का खतरा बना रहेगा। नेक्स्ट, लो स्पीड। देखो, गूगल ने रेलटेल के साथ एक करार किया था रेलवे स्टेशंस पर इंटरनेट की फैसिलिटी को प्रोवाइड करने के लिए, बट गूगल ने काफ़ी समय के प्रयास करने के बाद इस साल के शुरुआत में ये फैसिलिटी जो है अब बंद कर दी है। क्यों? क्योंकि देखो, इसलिए एक तो सस्ता डेटा वो नहीं प्रोवाइड कर पा रहे थे, दूसरा एक ही समय में इतने सारे यूजर्स इंटरनेट को एक्सेस कर रहे थे तो डेटा की जो स्पीड थी वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती थी। ये भी समस्या आ सकती है। नेक्स्ट है चीप मोबाइल डेटा। देखो, ऑलरेडी मोबाइल डेटा जो है वो काफ़ी ज़्यादा चीप है, मतलब एक सौ पचास रुपये में तो पूरे महीने का डेटा मिल जाता है, डेली एक G B, one point five G B, ऐसे ऐसे प्लान्स हैं। तो फिर कितने यूजर्स इस स्कीम का लाभ उठाएंगे, ये देखने वाली बात होगी। तो ये कुछ चैलेंजेस हैं जो आप लिख सकते हो। इसके बाद अगर बात करें वे फॉरवर्ड की, देखो हमारे देश में साइबर सिक्योरिटी का आर्किटेक्चर स्ट्रॉन्ग होना चाहिए इस स्कीम की इंप्लीमेंटेशन से पहले। जैसे आपका जो डेटा है वो सिक्योर रहे, ट्रांसपेरेंसी रहे, कैसे डेटा का इस्तेमाल किया जा रहा है अगर किया जा रहा है, और साइबर अटैक्स के अगेंस्ट भी सिक्योरिटी आपको मिले अगर आप इंटरनेट फैसिलिटी अवेल करना चाहते हो इस स्कीम की सहायता से। उसके बाद इंश्योरिंग कंपटीशन, कंपटीशन होना चाहिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ विराट कोहली ही पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर बन सके, दूसरे प्लेयर्स को भी मौका मिलना चाहिए, मतलब दूसरे इंडिविजुअल्स को भी मौका मिलना चाहिए कि वो भी अगर पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर बनना चाहते हैं तो वो बन सकें। इवन एप्लीकेशन प्रोवाइडर्स के बीच में भी कंपटीशन होना चाहिए और वाईफाई हॉटस्पॉट इस्टेब्लिश करने के लिए जिस भी हार्डवेयर या फिर सॉफ्टवेयर की आवश्यकता है और जो कंपनीज इन्हें प्रोवाइड करेंगी उनके बीच भी कंपटीशन होना चाहिए।
कंक्लूजन में कहा जाता है, देखो ये जो PM WANI Scheme है ना, इसकी सहायता से स्टेट जो है वो डिजिटल कनेक्टिविटी प्रोवाइड का, क-, करने जा रहा है उन लोगों को जो अब तक डिजिटल कनेक्टिविटी को एक्सेस नहीं कर पाए हैं। तो ये स्कीम गेम चेंजर साबित होने वाली है। इस स्कीम में पोटेंशियल है कि डिजिटल इंडिया को कन्वर्ट किया जाए डिजिटल भारत में। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया PM WANI Scheme के बारे में। चलते हैं आगे। Next article justice delivery system से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, जब हम जस्टिस डिलीवरी सिस्टम को इम्प्रूव करने की बात करते हैं तो ज़्यादातर टाइम्स हम सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं, बट हमें दूसरे एस्पेक्ट्स की भी बात भी करनी चाहिए। इस आर्टिकल में हम जस्टिस डिलीवरी सिस्टम को इम्प्रूव करने में जिन दूसरे एस्पेक्ट्स पर भी काम करने की आवश्यकता है उनको डिस्कस करेंगे। जैसे देखो, सबसे पहले है फ्री लीगल एड। जैसा आपको पता है कि संविधान के आर्टिकल 39 ए में फ्री लीगल एड की बात कही गई है। इस पर यूपीएससी ने इस बार प्रीलिम में क्वेश्चन भी पूछा था। जो लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट 1987 है, इसके अंतर्गत जो प्रोविजंस हैं उनके अनुसार सभी वुमन, चाहे उनका फाइनेंशियल स्टेटस कुछ भी हो, वो इंटाइटल्ड हैं फ्री लीगल एड प्रोवाइड करने के लिए। इसके अलावा शेड्यूल कास्ट के लोग, शेड्यूल ट्राइब के लोग और बच्चे भी इंटाइटल्ड हैं फ्री लीगल एड प्रोवाइड करने के लिए। तो मतलब देश की सिग्निफिकेंट पॉपुलेशन ऐसी है जो फ्री लीगल एड हासिल करने के लिए इंटाइटल्ड हैं। लेकिन आप मुझे बताइए, क्या ठीक से इस एक्ट का इंप्लीमेंटेशन हो रहा है? बिल्कुल नहीं। बहुत कम लोगों को ये चीज़ पता है। आप अपने भाई बहन से पूछ के देखिएगा, क्या आपने इस स्कीम के बारे में सुना है, फ्री लीगल एड स्कीम के बारे में? ज़्यादा संभावना यही है कि उनको ये नहीं पता होगा। अब यूपीएससी की तैयारी वो कर रहे हों तो अलग बात है। तो आर्टिकल में कहा जाता है ये ऑलमोस्ट डेड लेटर है, जबकि अगर यूके से हम कंपेयर करें, यूके में भी फ्री लीगल एड वाली स्कीम है। वहां पे देखो जो इंडिपेंडेंट सोलिसिटर ऑफिसेज होते हैं उनको आइडेंटिफाई किया जाता है सरकार के द्वारा, उनको पैसे दिए जाते हैं कि भैया आप ये free legal aid scheme provide करने में हमारी हेल्प कीजिए, यानी फ्री में केस लड़िए जिनके पास पैसे नहीं हैं। तो हमारे देश में सरकार ऐसी कोई मदद नहीं करती इंडिपेंडेंट सोलिसिटर ऑफिसेज को, यानी इंडिपेंडेंट एडवोकेट्स को। इसके बाद second issue justice delivery system का जिस पर काम करने की आवश्यकता है वो है जज पॉपुलेशन रेशियो। यूएस में देखो हर 10 लाख के पीछे 100 जज हैं, कनाडा में हर 10 लाख के पीछे 75 जज हैं, यूके में हर 10 लाख पॉपुलेशन के पीछे 50 जज हैं और इंडिया में कितने? 19। एट एनी गिवन पॉइंट हमारे देश में एक चौथाई जो जजेस की पोस्ट हैं वो वैकेंट रहती हैं।
देखो, सोच के देखिए, ऑलरेडी जजेस की जो पोस्ट है वही कम है, मतलब जजेस की सैंक्शन पोस्ट ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन जो हैं वो भी खाली रहती हैं, सरकार उन्हें जल्दी से भरती नहीं है। 2001 के ऑल इंडिया जजेस association versus union of India case में सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कहा था, आप आने वाले पाँच सालों में ये इंश्योर कीजिए कि हर 10 लाख लोगों के पीछे कम से कम 50 जज तो हों। क्या इस ऑर्डर को इंप्लीमेंट किया गया? बिल्कुल भी नहीं। उसके बाद नेक्स्ट इशू है Access to Justice का। ये देखो काफी इंपॉर्टेंट है। अनीता कुशवाहा वर्सेस पुष्पा सदन केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, ये जो आर्टिकल 21 है ना, राइट टू लाइफ से संबंधित, इसमें लाइफ मतलब सिंपल वाली लाइफ नहीं, मतलब कि हाँ भाई बंदा जिंदा है वो लाइफ, इसका मतलब बहुत ब्रॉड है। सुप्रीम कोर्ट ने इस जजमेंट में कहा था कि लाइफ का मतलब ये है कि आपके पास ऐसे राइट्स हैं जिनकी सहायता से आपकी जो लाइफ है वो वर्थ लिविंग है, और उनमें से एक इंपॉर्टेंट राइट है Access to Justice का। सुप्रीम कोर्ट ने इस जजमेंट में क्लैरिफाई भी किया कि Access to Justice के अंदर कौन-कौन सी चीजें आती हैं, जैसे नीड फॉर एडजुडिकेटरी मैकेनिज्म, मतलब आपका किसी के साथ डिस्प्यूट हो जाता है तो आप कोर्ट के पास जा सको, ये सबसे पहला पॉइंट है Access to Justice में। दूसरा पॉइंट कन्वीनियंटली एक्सेसिबल। अब देखो, मान लीजिए आपके घर से जो नियरेस्ट कोर्ट है वो 400 किलोमीटर की दूरी पर है, इवन सिविल कोर्ट भी, ट्रायल कोर्ट भी, तो इसका मतलब तो आप जस्टिस को नहीं एक्सेस कर पा रहे हो ना, इतनी दूर दराज के एरिया में आपको जाना पड़ता है जस्टिस को एक्सेस करने के लिए। तो ये right of access to justice के अगेंस्ट है कि दूर कोर्ट का होना। उसके बाद नेक्स्ट है process of adjudication must be speedy, मतलब जल्दी केस का समाधान होना चाहिए। उसके बाद next it must it must be affordable, ऐसा नहीं कि आप कोर्ट में जा रहे हो तो आपसे भारी भरकम फीस वसूली जा रही है, नहीं, जस्टिस को एक्सेस करना आसान होना चाहिए, सस्ता होना चाहिए, स्पीडी होना चाहिए, एक्सेसिबल होना चाहिए। लेकिन देखो सबसे बड़ी आयरनी ये है, जिस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये सब बातें बोली थी उस केस की सुनवाई भी ऑलमोस्ट छह सालों तक चलती रही और छह साल के बाद सुप्रीम कोर्ट ने यह जजमेंट दिया और जजमेंट में ये सारी बातें बोली। इसके बाद नेक्स्ट इशू है इंक्रीजिंग ट्राइब्यूनलाइजेशन। देखो अलग-अलग इश्यूज के लिए ट्राइब ट्राइब्यूनल्स जो हैं वो इस्टाब्लिश होती जा रही हैं और ट्राइब्यूनल्स में एग्जीक्यूटिव यानी सरकार का भी इंटरफेयर रहता है, क्योंकि सरकार एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर्स को अपॉइंट करती है, तो फिर ये जुडिशरी की इंडिपेंडेंस के अगेंस्ट है। और काफ़ी जगहों पर तो कोर्ट की फीस भी ज़्यादा है, जो पिटिशनर हैं वो इतनी ज़्यादा फीस जो है वो दे नहीं पाते, और सिस्टम में यानी जस्टिस डिलीवरी सिस्टम में टेक्नोलॉजी को भी अभी तक हमारे देश में अच्छे ढंग से इंटीग्रेट नहीं किया जा सका है। हालाँकि कोशिश हुई है, लॉकडाउन के बाद खास करके काफ़ी सारी कोर्ट्स ने ऑनलाइन काम किया है, एफिशिएंसी भी आई है, बट सब जगह ऐसा नहीं हो सका है, कुछ कुछ ब्राइट स्पॉट्स हैं, यानी कहीं कहीं पर अच्छी परफॉर्मेंस कोर्ट की देखने को मिली है। तो कुल मिला के लास्ट में भी राइटर यही बोलते हैं कि जब जस्टिस डिलीवरी सिस्टम को इंप्रूव करने की बात आए तो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट पे आप ध्यान मत दीजिए, ये सारे जो एस्पेक्ट्स हैं इन पर भी हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। तो अब इसके बाद हम एथिक्स का एक छोटा सा पोर्शन डिस्कस करते हैं Moral Attitude से संबंधित। देखो, Moral Attitude को डिस्कस करने से पहले आप मुझे मोरालिटी का मतलब बता दीजिए। मोरालिटी से आप क्या समझते हो? मोरालिटी मतलब ऐसे प्रिंसिपल्स जिसके बेस पर आप सही और गलत की पहचान करते हो, मतलब ये आइडेंटिफाई करते हो क्या सही है क्या गलत है। मोरल स्टैंडर्ड्स देखो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर कैपिटल पनिशमेंट किसी के लिए मोरल है और किसी दूसरे पर्सन के लिए कैपिटल पनिशमेंट इमोरल है, मतलब किसी के लिए सही है किसी के लिए गलत है। उसी प्रकार से यूथनेशिया, यूथनेशिया में क्या होता है, मान लीजिए कोई पर्सन कोमा में है और ठीक होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा कम है, तो फिर रिसोर्सेज को सेव करने के लिए इंजेक्शन देखें पीसफुली डेथ दे दी जाती है उस पेशेंट को। ये मतलब होता है यूथनेशिया का। अब यूथनेशिया देखो किसी के लिए सही है किसी के लिए गलत है, किसी के लिए ये मॉरली राइट है किसी के लिए मॉरली रॉन्ग है, समझ गए? तो मोरल जो स्टैंडर्ड्स होते हैं वो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करते हैं। तो मोरालिटी के बारे में समझने के बाद अब हम बात करते हैं Moral Attitude की। देखो, Moral Attitude का सिंपल मतलब है attitude towards morality. Moral attitudes देखो वो एटीट्यूड होते हैं जो कि हमारी मोरल कन्विक्शंस पर आधारित होते हैं। आपका Moral Attitude क्या है इससे यह पता लग जाता है आपके हिसाब से क्या सही है क्या गलत है। मैं आपको एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूं। मान लीजिए आपका जो Moral Attitude है वो न्यूक्लियर प्लोरिफ्रेशन के अगेंस्ट है। न्यूक्लियर प्लोरिफ्रेशन समझते हो ना, न्यूक्लियर वेपन्स को डेवलप करना। जैसे ईरान न्यूक्लियर प्लोरिफ्रेशन की दिशा में आगे बढ़ना चाहता है, मतलब ईरान न्यूक्लियर वेपन्स हासिल करना चाहता है, बट आपका जो Moral Attitude है वो न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन के अगेंस्ट है, मतलब आपके अनुसार न्यूक्लियर वेपन्स हासिल करना ये गलत है। तो आपका Moral Attitude न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन के अगेंस्ट था, तो मतलब पता लग गया कि आपके हिसाब से न्यूक्लियर वेपन्स हासिल करने चाहिए या फिर नहीं हासिल करने चाहिए। उसी प्रकार से अगर आपका Moral Attitude कैपिटल पनिशमेंट के अगेंस्ट है तो इसका मतलब ये है आपके हिसाब से कैपिटल पनिशमेंट देना गलत है, और अगर आपका जो Moral Attitude है वो कैपिटल पनिशमेंट के पक्ष में है तो इसका मतलब आपके हिसाब से कैपिटल पनिशमेंट देना सही है, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। तो मतलब आपका Moral Attitude क्या है इससे पता लग जाता है कि आपके हिसाब से क्या सही है और क्या गलत है। जैसा हमने पहले डिस्कस किया, मोरालिटी देखो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करती है, उसी प्रकार से Moral Attitude जो है वो अलग-अलग पर्सन्स के लिए अलग-अलग होता है। किसी इंडिविजुअल का Moral Attitude पॉजिटिव हो सकता है लिव इन रिलेशनशिप के प्रति, लेकिन किसी दूसरे इंडिविजुअल का Moral Attitude नेगेटिव भी हो सकता है लिव इन रिलेशनशिप के प्रति। देखो एक बात यहाँ पे आप ध्यान में रखिएगा, Moral Attitude एक न्यूट्रल कंसेप्ट नहीं है। मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि न्यूट्रल कंसेप्ट क्या है। देखो आपको जलेबी पसंद है, आपको गुलाब जामुन पसंद है, आपका जो एटीट्यूड है वो पॉजिटिव है जलेबी के प्रति, तो इसमें सही और गलत की बात इन्वॉल्व नहीं है ना। ठीक है भाई, आपको जलेबी पसंद है, खाओ आप, रबड़ी में डाल के खाओ, जैसा मर्जी खाना चाहो आप खाओ। लेकिन किसी इंडिविजुअल को रबड़ी पसंद है, गुलाब जामुन पसंद है, इससे सोसाइटी पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। बट कैपिटल पनिशमेंट का जो इशू है, न्यूक्लियर प्लोरिफ्रेशन का जो इशू है, ये ऐसे इश्यूज हैं जिनसे सोसाइटी पर इंपैक्ट पड़ता है, इनमें सही और गलत की बात इन्वॉल्व होती है। समझ गए? हाँ, एक और बात आपको बोलूं, बीफ खाना, बीफ नहीं खाना, नॉन वेजिटेरियन खाना या फिर नहीं खाना, इसमें सही और गलत इन्वॉल्व है। समझ गए? कुछ लोगों के लिए बीफ खाना उचित हो सकता है, लेकिन कुछ लोगों के लिए, खास करके हिंदू धर्म के लोगों के लिए बीफ खाना मतलब धर्म के खिलाफ है बहुत ज़्यादा। तो ये एक ऐसा इशू है जिसमें मोरालिटी इन्वॉल्व है। आपको पता है हमारा समाज बीफ के इशू पर हमेशा से सेंसिटिव रहा है। मतलब इवन आप हिस्ट्री पढ़ते हो तो भी आपको ऐसी खबरें देखने को मिलती हैं कि ब्रिटिश ईरा में भी दंगे हो जाया करते थे बीफ के इशू को लेके। तो कहने का मतलब देखो ये है, Moral Attitude में सही और गलत क्या है आपके अनुसार ये चीज़ इन्वॉल्व होती है। अगर किसी टारगेट ऑब्जेक्ट को लेके, टारगेट ऑब्जेक्ट जैसा आपको पता है कुछ भी हो सकता है, इवेंट हो सकता है, प्लेस हो सकता है, पर्सन हो सकता है। अगर किसी टारगेट ऑब्जेक्ट को लेके आपका जो एटीट्यूड है उसमें सही और गलत कुछ इन्वॉल्व नहीं है, जैसे आपको शाहरुख खान की मूवी पसंद है या फिर टॉम क्रूज की मूवी पसंद है, नवाजुद्दीन सिद्दीकी की मूवी पसंद है, इसमें कुछ सही और गलत नहीं है ना। ठीक है, पसंद है तो देखो आप, ना तो इसमें कोई सही और गलत का इशू इन्वॉल्व है और ना ही शाहरुख खान की मूवी देखने से या फिर टॉम क्रूज की मूवीज देखने से सोसाइटी पर कोई इंपैक्ट पड़ता है। तो इस प्रकार के एटीट्यूड को आप कह सकते हो ए Moral Attitude.
ए मोरल जो एटीट्यूड होते हैं ये न्यूट्रल कंसेप्ट है, बट जो Moral Attitude का कंसेप्ट है ना वो न्यूट्रल नहीं है। Moral Attitude बायस्ड होता है किसके प्रति? सही के प्रति, राइटिशियसनेस के प्रति। और जो इमोरल एटीट्यूड होता है वो बायस्ड होता है किसके प्रति? बिल्कुल ठीक सोचा, गलत के प्रति। समझ गए? मैं फिर से बोलता हूं, Moral Attitude एक न्यूट्रल कंसेप्ट नहीं है, नाम में ही मोरल है, मतलब Moral Attitude वो एटीट्यूड जो सही हो, मतलब कम से कम इंडिविजुअल के हिसाब से सही हो, क्योंकि हर एक इंडिविजुअल के हिसाब से सही और गलत अलग-अलग होता है। तो ये हमने Moral Attitude के बारे में बेसिक्स डिस्कस किए डिटेल से, काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स के साथ। अब थोड़े फीचर्स हम डिस्कस कर लेते हैं Moral Attitude के। देखो, Moral Attitude स्ट्रोंग होता है, मतलब कि जो नॉर्मल एटीट्यूड होता है, आपको क्या पसंद है, आप किसके बारे में कैसा सोचते हो, मूवी के बारे में कैसा सोचते हो, वो एटीट्यूड इतना ज़्यादा स्ट्रोंग नहीं होता। लेकिन ऐसे इश्यूज जिसमें राइट और रॉन्ग इन्वॉल्व होते हैं उनके बारे में आप स्ट्रांगली फील करते हो, मतलब Moral Attitude रिलेटिवली स्ट्रांग होता है। It show higher correlation with the behaviour. इसका मतलब ये है, जैसे देखो आपका जो बिहेवियर है वो आपके एटीट्यूड को रिफ्लेक्ट करता है, लेकिन जैसा हमने पहले भी डिस्कस किया था, कोई ज़रूरी नहीं कि आपका जो एटीट्यूड है आप उसी प्रकार से बिहेव करोगे। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए आपका जो एटीट्यूड है वो टॉम क्रूज की मूवीज़ के प्रति पॉजिटिव है, बट कोई ज़रूरी नहीं ना कि आप टॉम क्रूज की मूवीज़ देखोगे ही। भैया मेरी एग्जाम है, नहीं देखूँगा मैं, मुझे अच्छी लगती है मूवीज़ देखना, टॉम क्रूज की मूवीज़, लेकिन मैं नहीं देखूँगा क्योंकि मेरे पेपर हैं, जब तक मैं क्लियर नहीं करूँगा मैं नहीं देखूँगा। तो मतलब आपका एटीट्यूड वैसे तो पॉजिटिव है टॉम क्रूज की मूवीज़ के प्रति, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो आपके बिहेवियर में रिफ्लेक्ट होगा ही। लेकिन सामान्यतः मोरल जो एटीट्यूड होता है वो बिहेवियर में ज़्यादा रिफ्लेक्ट होता है। फॉर एग्जाम्पल, आप किसान आंदोलन के पक्ष में हो, आपको लगता है किसान जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो सही हैं, तो फिर ज़्यादा संभावना है कि आप किसान आंदोलन के पक्ष में फेसबुक पर पोस्ट डालोगे या फिर किसान आंदोलन को ज्वाइन करोगे। उसी प्रकार से अगर आपको लगता है किसानों का जो आंदोलन है वो गलत है, किसानों को नहीं प्रोटेस्ट करना चाहिए, तो फिर हो सकता है कि आप फेसबुक पे या फिर दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फार्म लॉज के पक्ष में अपना जो पोस्ट है वो डालो और दूसरे लोगों को भी कहो कि प्रोटेस्ट जो है वो गलत है, लॉज जो हैं वो सही हैं। तो सिंपल कहने का मतलब ये है, Moral Attitude ज़्यादा रिफ्लेक्ट होता है बिहेवियर में as comparison to simple attitude. और उसके बाद नेक्स्ट है इट शोज यूनिवर्सलिज्म। इसका मतलब देखो ये है, आपका किसी इशू के प्रति जो Moral Attitude होता है, आपको लगता है दूसरे लोगों का भी यही एटीट्यूड हो। फॉर एग्जाम्पल, आपको ये लगता है पब्लिक प्लेसेस में या फिर खुले में कूड़ा फैलाना गलत है, तो आप दूसरों को भी बोलोगे, आप चाहोगे कि दूसरे भी आपकी तरह ही एक्ट करें और खुले में कूड़ा ना फैलाएं और पब्लिक प्लेसेस में कूड़ा ना फैलाएं। तो यूनिवर्सलिज्म का सिंपल मतलब ये होता है कि आपका जो Moral Attitude है, आप चाहते हो कि दूसरे लोगों का भी यही एटीट्यूड हो। नेक्स्ट, इमोशनल कंटेंट काफ़ी ज़्यादा हाई होता है Moral Attitude में। देखो, एटीट्यूड के तीन कंपोनेंट होते हैं, आपको याद होगा, कैब मॉडल, कॉग्निटिव, अफेक्टिव और बिहेवियरल। तो ये अफेक्टिव जो कंपोनेंट होता है ये काफ़ी ज़्यादा डोमिनेट करता है Moral Attitude में। इमोशंस जुड़े होते हैं लोगों के Moral Attitude में, इसी की वजह से मॉब लिंचिंग हो जाती है। लोगों को लगता है कि बीफ खाना बहुत ज़्यादा गलत है, Moral Attitude जो है लोगों का उसके अनुसार बीफ खाना गलत है। तो इसी वजह से जब कोई बीफ खाने वाला पर्सन मिलता है या फिर जो गाय को ले जाया जाता है तो उस पर इवन मॉब लिंचिंग तक हो जाती है, क्योंकि लोगों के जो इमोशंस हैं वो बहुत ज़्यादा जुड़े होते हैं Moral Attitude में। उसके बाद है इनहरेंट जस्टिफिकेशन। Moral Attitude के मामले में देखो जस्ट, जस्टिफिकेशन जो है काफ़ी बार इनहेरेंट होती है, मतलब लॉजिक वगैरह आप अप्लाई नहीं करते। जैसे नवरात्रि में नॉनवेज नहीं खाना होता, मतलब सही बात है नॉनवेज नहीं खाना होता नवरात्रि के दौरान, लेकिन ज़्यादातर लोग जानने की भी कोशिश नहीं करते क्यों। इनहेरेंट जस्टिफिकेशन है कि हाँ बस नवरात्रि में नॉनवेज नहीं खाना है। बिना किसी जस्टिफिकेशन के अगर नवरात्रि के दौरान कोई नॉनवेज खाता है तो हम इसे गलत मानते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है मोटिवेशन टू एक्ट। देखो, आपका जो Moral Attitude है किसी इशू के प्रति वो आपको मोटिवेट भी करता है आपको एक्शन लेने के लिए। काइंड ऑफ ये वही बात हुई। सेकंड वाला पॉइंट देखिए, it shows higher correlation with the behaviour. मतलब अगर न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन के अगेंस्ट आपका Moral Attitude है तो कल को कोई रैली निकलेगी न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन के अगेंस्ट या फिर कैपिटल पनिशमेंट के अगेंस्ट आपका एटीट्यूड है Moral Attitude, तो कैपिटल पनिशमेंट के अगेंस्ट कल को कोई रैली निकलेगी तो संभावना है कि आप एक्शन भी लोगे, आप या तो उस रैली में हिस्सा लोगे या फिर अपनी तरफ से कुछ कदम उठाओगे उस रैली को सपोर्ट करने के लिए। तो मतलब Moral Attitude आपको एंकरेज करता है, मोटिवेट करता है एक्शन लेने के लिए। इसके बाद अब देखो ये पॉइंट आता है कि बहुत ज़्यादा Moral Attitude होना किसी इशू के बारे में इससे नुकसान भी होते हैं। नुकसान क्या होते हैं, जैसा हमने डिस्कस किया, देखो Moral Attitude जो है वो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करता है। तो Moral Attitude आपका कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग है किसी इशू पर, तो दूसरे पर्सन का भी काफ़ी स्ट्रोंग है, दोनों के बीच में तो लड़ाई हो जाएगी ना, उसी का तो रिजल्ट है बीफ के ऊपर आपस में लड़ाई होना, दंगे होना। दूसरे इश्यूज को लेके भी काफ़ी बार दो कम्युनिटीज़ के बीच काफ़ी ज़्यादा फाइट हो जाती है। ये इसी का नतीजा है टू मच Moral Attitude। अगर देखो बहुत ज़्यादा Moral Attitude होता है विभिन्न इश्यूज को लेके, बहुत इंटेंसिटी वाला, बहुत डेप्थ के साथ Moral Attitude होता है, तो लोगों के बीच कोऑपरेशन काफ़ी पुअर होता है, सोशल नॉर्म्स पर डिसएग्रीमेंट आ जाता है। वैसे तो देखो किसी भी सोसाइटी के लिए सोशल नॉर्म्स सेम से होते हैं। सेम मतलब मान लीजिए हमारे समाज में खास करके जैसे गांव में लिव इन रिलेशनशिप को बुरा माना जाता है, बट अगर Moral Attitude ज़्यादा हावी होगा तो फिर गांव में ही लिव इन रिलेशनशिप को लेके अलग-अलग लोगों की राय जो है वो अलग-अलग होगी, सोशल नॉर्म्स पे एग्रीमेंट नहीं हो सकेगा। सबसे लास्ट में अगर देखो बहुत स्ट्रॉन्ग Moral Attitude या फिर मोरल कन्विक्शंस हैं तो इससे समाज में इनटॉलरेंस भी बढ़ता है, वायलेंस का एक्सेप्टेंस भी बढ़ता है। कैसे? फिर से आइए पिछली स्लाइड पर, इसमें हमने क्या डिस्कस किया। देखो अगर Moral Attitude होता है तो ये यूनिवर्सलिज्म शो करता है। आपका जो Moral Attitude है, आप चाहते हो दूसरों का भी वही एटीट्यूड हो, दूसरों का भी वही Moral Attitude हो। तो अगर देखो किसी दूसरे पर्सन का दूसरा Moral Attitude है तो फिर इनटॉलरेंस पैदा होगी, क्योंकि आपका Moral Attitude काफ़ी ज़्यादा स्ट्रोंग है और सामने वाले का जो Moral Attitude है वो आपसे अलग है, तो आप इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। इनटॉलरेंस पैदा होती है अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग एटीट्यूड होता है, Moral Attitude होता है इंडिविजुअल्स में। तो ये कुछ इंप्लीकेशंस हमने डिस्कस की बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग Moral Attitude या फिर स्ट्रोंग मोरल कन्विक्शंस होने से। अब लास्ट में देखो कंक्लूजन में कहा जा सकता है कि किसी भी इंडिविजुअल के पास ऐसी क्वालिटी होनी चाहिए जिसकी सहायता से वो अपनी जो मोरल कन्विक्शंस हैं उसको समय-समय पर रिन्यू कर सके। अगर ज़्यादा अच्छी नॉलेज सामने आती है तो फिर ऐसा नहीं कि पुराने Moral Attitude पे बंदा स्टिक है। अगर कुछ नई चीज़ पता लगी है, फॉर एग्जांपल कैपिटल पनिशमेंट के बारे में, यूथनेशिया के बारे में, या फिर न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन के मामले में नई चीज़ें सामने आई हैं, नई थ्योरीज सामने आई हैं, तो किसी भी इंडिविजुअल को तैयार रहना चाहिए अपनी मोरल कन्विक्शंस को अपग्रेड करने के लिए। ऐसा नहीं कि बस आपने एक बार ठान लिया तो ठान लिया और आप अपना Moral Attitude जो है वो चेंज करने के लिए तैयार ही नहीं हो। वैसे जैसा हमने डिस्कस किया, चूंकि Moral Attitude में इमोशनल कंपोनेंट यानी इफेक्टिव कंपोनेंट काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, इस वजह से Moral Attitude आसानी से चेंज नहीं होता, Moral Attitude बहुत मुश्किल से चेंज होता है। तो इस प्रकार से हमने Moral Attitude के बेसिक्स को डिस्कस कर लिया। तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.